नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि रोज़ की तरह आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज मैं फिर से लेकर आई हूँ किचन के कुछ ऐसे ही यूजफुल टिप्स एंड ट्रिक्स जिन्हें देखने के बाद आपकी ढेर सारी बचत होगी। और साथ ही दोस्तों, इन सारे टिप्स एंड ट्रिक्स की खास बात यह है कि इन पर आपका एक भी पैसा खर्च नहीं होता है। तो चलिए दोस्तों, बिना देरी के आज का वीडियो शुरू कर लेते हैं। वीडियो ज़रा सा भी यूजफुल लगे, अच्छा लगे तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली में इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। कई बार दोस्तों हम जब नारियल लेके आते हैं तो आपने एक चीज़ नोट की होगी कि नारियल को जब हम फोड़ते हैं तो वो टेढ़ा मेढ़ा फूटता है। तो यहाँ पर देखिए मैंने क्या किया है, नारियल में से पानी को अलग कर लिया है, ग्लास में निकाल लिया है। मतलब एक जो इसकी आंख है ना, इसमें से मैंने पानी को अलग कर लिया। इसके बाद आपको क्या करना है दोस्तों, गैस पर इस तरह से नारियल को रख देना है। ये देखिए, और लगभग एक से दो मिनट के लिए इसको ऐसे ही रखा रहने देना है। बहुत ज़्यादा गर्म हमें नहीं करना है, हल्का सा जब ये गर्म हो जाएगा तब हम क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पर गैस को बंद कर देंगे। बहुत अच्छा सा ट्रिक है, आप अगर यूज़ करोगे तो आपका जो नारियल है बिल्कुल बराबर टूटता है। तो यहाँ पर देखिए थोड़ा सा मैंने इसको गर्म किया और एक बार जो पलटा होता है ना उससे इस तरह से उलट दिया, जिससे ये बराबर चारों तरफ से गर्म हो सके। ये देखिए, अगर इसी तरह से आप पूरा नारियल ही छुड़ाना चाहते हो तो थोड़ा सा और ज़्यादा गर्म करेंगे ना आप, तो जैसे ही आप किसी भारी चीज़ से इसको मारेंगे सारा का सारा नारियल यहाँ पे अलग हो जाएगा। तो मुझे फ़िलहाल इसके दो टुकड़े करने हैं और बिल्कुल बराबर करने हैं। तो यहाँ पर वो ट्रिक मैं आपके साथ यहाँ पर शेयर कर रही हूँ। तो बस इसी तरह से एक से दो मिनट इसको हम गर्म करेंगे। इसके बाद हम क्या करेंगे दोस्तों, गैस को यहाँ पर बंद कर देंगे। तो ये देखिए मेरा जो नारियल है अच्छे से गर्म हो चुका है, गैस को मैंने बंद कर दिया है। अभी अब मैं छू के देख रही हूँ ना तो ये काफ़ी गर्म हो चुका है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इस तरह से हाथ में इसको पकड़ लेंगे, ठीक है। अगर आपको ज़्यादा गर्म लगता है तो आप इसे कपड़े में भी पकड़ सकते हैं, पर बहुत ज़्यादा गर्म नहीं किया तो इसलिए मैं देखिए हाथ में अच्छे से पकड़ पा रही हूँ। मतलब जब हाथ में पकड़ रही हूँ ना तो ये गुनगुना गुनगुना मुझे लग रहा है। अब हम क्या करेंगे दोस्तों, कोई भी वजन वाली चीज़ ले लेंगे। जैसे मैंने यहाँ पर हथौड़ी ली, बस इससे आपको थोड़ा सा इसको इस तरह से ठोकना है। जैसे ही आप ठोकेंगे ना, ये जो नारियल है आपका आधा आधा बिल्कुल यहाँ पर फट जाएगा। ये देखिए बहुत अच्छा सा ट्रिक है। अगर आपको नारियल तोड़ने में परेशानी होती है तो इस ट्रिक से आप तोड़ सकते हैं। और ये मत सोचिएगा इसका स्वाद चेंज हो जाता है, बिल्कुल भी नहीं होता है। तो जब भी अगली बार आपको नारियल फोड़ना हो ना तो इस ट्रिक को यूज़ करके ज़रूर से देखिएगा। तो चलिए फटाफट से अपना अगला ट्रिक देखते हैं। दोस्तों कई बार आपने देखा होगा हमारा जो गैस होता है ये बहुत ज़्यादा भारी होता है, इसके ऊपर ग्लास वगैरह लगा हुआ होता है या इस तरह का चार चूल्हे होते हैं या तीन चूल्हे होते हैं ना, तो बहुत ज़्यादातर बहुत ज़्यादा खिसकाने में हमें परेशानी होती है क्योंकि इसका वजन ज़्यादा हो जाता है। अब इसको खिसकाने में हमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है क्योंकि इसके नीचे जो इसके पैर होते हैं रबड़ के होते हैं जो एक जगह चिपक के रहते हैं, मतलब जल्दी से खिसकते नहीं है। तो एक छोटा सा टिप आपके साथ शेयर करूंगी जिससे ये प्रॉब्लम ना आपको कभी भी फेस नहीं करनी पड़ेगी। तो यहाँ पर दोस्तों आपको लेना है ढक्कन। इस तरह से दवाई के जो ढक्कन होते हैं वो ले लीजिए, या फिर जो बोतल होती है ना छोटी हुई पेप्सी वगैरह की, उसके ढक्कन हो आपके पास तो वो भी ले सकते हैं। और लेने के बाद आपको क्या करना है, इस तरह से इसके पैरों में ये देखिए इसको फिक्स कर देना है। बहुत अच्छे से ये आ जाता है। और अगर आप चाहें तो अंदर इसके डबल टेप भी लगा सकते हैं जिससे ये बिल्कुल भी छूट के नहीं गिरेगा। ये देखिए इस तरह से देखिए हम चारों पैरों में एक एक ढक्कन को पहना देंगे।
अब जब भी आपको गैस के नीचे की साफ़ सफ़ाई करनी हो या इसको हिलाना डुलाना हो तो बहुत ही आसानी से आप इसे खिसका सकते हैं। यूज़ करके ज़रूर से देखिएगा, बहुत ही आसानी हो जाती है। आपको लग रहा होगा कि नहीं, ऐसा कुछ नहीं होता, ऐसे ही गैस आराम से खिसक जाती है। लेकिन इस तरह से ढक्कन पहनाकर आप इसको खिसकाओगे ना तो आप देखोगे बहुत ही आसानी से खिसक जाती है। तो उम्मीद करती हूँ दोस्तों ये छोटा सा टिप भी आपको बहुत ही ज़्यादा काम आएगा, तो ट्राई करके ज़रूर से देखिएगा। कई बार दोस्तों हम कहीं बाहर जाते हैं, सफ़र पे जाते हैं या कई बार रास्ते में भी हमें आपने देखा होगा पानी की ज़रूरत पड़ जाती है और हमारे पास बॉटल वगैरह कुछ नहीं होती या कई बार ऐसा होता है हम कहीं बाहर जाते हैं और कोई लिक्विड चीज़ हमें लेके जानी पड़ती है। तो इसके लिए एक छोटा सा ट्रिक आपको लेना है यहाँ पर पॉलीथीन। और पॉलीथीन लेने के बाद देखिए मैं आपको यहाँ पर पानी डालकर दिखा रही हूँ। इसी तरह से आप अगर कहीं जा रहे हो तो इसमें सब्जी भी लेके जा सकते हैं या कोई भी ऐसी चीज़ जो कि आप डब्बे में या किसी बर्तन में लेके जाना चाहते हैं वो बहुत ही आसानी से आप इसमें ले जा सकते हैं, बिल्कुल भी नहीं गिरती है। ये देखिए मैंने आपको यहाँ पर पानी डालकर दिखाया है। पानी डालने के बाद देखिए आपको क्या करना है, आपको इसमें ना एक गांठ लगा लेनी है। गांठ लगाने का तरीका आप देखिए बहुत ही अच्छा है। आपको क्या करना है, ये देखिए इसके दोनों तरफ आपको पकड़ना है और बीच से ये देखिए इस तरह से आपको थोड़ा सा इस तरह से इसको खींच लेना है। खींचने के बाद आपको क्या करना है दोस्तों, गांठ लगानी है। ये देखिए जैसे मैं लगा रही हूँ। अब जो हमने भाग खींचा है ना वहीं पर आपको क्या करना है, इस पॉलीथीन को इस तरह से उठा लेना है। उठाने के बाद एक गांठ इसके अंदर आपको और लगानी है, ये देखिए, ठीक है। अब लगाने के बाद आपको मैं यहाँ पर उलट कर भी दिखा रही हूँ दोस्तों, बिल्कुल भी पानी बाहर नहीं निकलेगा, आप यहाँ पर देख सकते हैं। ये ट्रिक ना इमरजेंसी में आपके बहुत ही ज़्यादा काम आएगा, तो एक बार ट्राई करके ज़रूर से इसको देखिएगा। देखिए बिल्कुल भी पानी इससे निकल नहीं रहा है, आपके सामने ही मैंने किया है। और जब भी आपको खोलना हो बस इस गांठ को आपको खोल लेना है। तो बहुत ही अच्छा सा ट्रिक है दोस्तों, ये ट्रिक ना इमरजेंसी में आपके बहुत ही ज़्यादा काम आएगा, तो ट्राई करके ज़रूर से देखिएगा। कई बार दोस्तों आपने देखा होगा जब हम नेल पेंट का यूज़ करते हैं तो वो साइडों से बहुत ज़्यादा फैल जाता है और उसे बाद में हम छुड़ाते रहते हैं, या फिर ऐसा होता है हम जल्दी जल्दी से नेल पेंट लगाते हैं तो साइडों में वो फैल जाता है। तो इसके लिए एक छोटा सा टिप आपको लेना है यहाँ नारियल का तेल, और नारियल का तेल लेने के बाद दोस्तों इस तरह से उंगली पर आपको ले लेना है। लेने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, जब भी आप नेल पेंट लगाए ना उससे पहले ये देखिए चारों ओर आपको इसको इस तरह से देखिए लगा देना है, जैसे मैं यहाँ पर लगा रही हूँ। तो आप अपने पैरों पे लगाना चाहते हैं नेल पेंट तो पैरों पर भी आपको अच्छे से चारों ओर नारियल तेल को अप्लाई कर लेना है। इसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, जैसे हम नेल पेंट लगाते हैं ना सेम उसी तरह से आपको नेल पेंट अपने हाथों पर लगाना है। और कितना भी ये जो नेल पेंट है ना फैल जाएगा फिर भी आप देखोगे बाद में आप जब इसे छुड़ाओगे ना जो साइडों से फैला हुआ है तो बहुत ही आसानी से छूट जाता है। दोस्तों ये छोटे छोटे से टिप होते हैं जिनसे आप अपने काम को आसान बना सकते हैं, ठीक है, और अपनी खूब सारी बचत भी कर सकते हैं। तो ये देखिए दोस्तों मैंने यहाँ पर इसको इस तरह से फैला दिया है। अब देखिए वैसे हम इसको छुड़ाते हैं ना तो बहुत सारा हमारा टाइम खराब होता है, लेकिन इस तरह से आप छुड़ाओगे ना तो बहुत ही आसानी से और बहुत जल्दी से छूट जाता है। तो अभी मैं फ़िलहाल इसको सुखा लेती हूँ।
तो ये जो नेल पेंट है दोस्तों अच्छे से सूख गया है। इसके बाद हम लेंगे यहाँ पर ईयरबड या फिर कॉटन और इस तरह से साइडों से हम क्या करेंगे, जो भी फैला हुआ नेल पेंट है ना उसको इस तरह से समेट देंगे, जिससे कि देखिए बहुत ही आसानी से ये छूटता चला जाता है, क्योंकि हमने क्या किया है साइडों में नारियल तेल लगाया है, जिसकी चिकनाहट की वजह से जितना भी ये फैला हुआ नेल पेंट है ना बहुत ही आसानी से छूटता चला जाएगा। तो उम्मीद करती हूँ दोस्तों ये छोटा सा टिप भी आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। ये देखिए फटाफट से यहाँ पर जो भी फैला हुआ नेल पेंट है वो बहुत ही आसानी से छूटता चला जा रहा है। तो है ना दोस्तों कमाल का आइडिया। लेडीज़ लोगों को ना सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होती है ये, तो अगर आपको इस तरह की कोई भी प्रॉब्लम है ना तो ये टिप आप ट्राई करके ज़रूर से देखिएगा, इससे आपका काम बहुत ही ज़्यादा आसान हो जाएगा। तो ये देखिए दोस्तों जितना भी एक्स्ट्रा नेल पेंट इधर उधर फैला हुआ था ना मैंने उसको इस तरह से छुड़ा लिया है। तो है ना दोस्तों बहुत ही यूजफुल सा कमाल का आइडिया। तो ट्राई करने के साथ साथ वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए फटाफट से अपना अगला टिप देखते हैं। दोस्तों कई बार आपने देखा होगा हमारे पास जो पर्स होते हैं, कई पर्स हमारे पास ऐसे होते हैं जिसके अंदर कोई भी पॉकेट दिया हुआ नहीं होता है। इससे हमें पैसे रखने में बहुत ही ज़्यादा दिक्कत होती है, क्योंकि पैसे अगर हम नीचे डाल देते हैं, ऊपर से सामान हो जाता है, तो हाथ डालकर जब हम पैसे निकालते हैं तो साथ ही साथ सामान भी हमें निकालना पड़ता है। तो इसके लिए बहुत ही यूज़फुल सा टिप। यहाँ पर दोस्तों आपको लेना है एक ज्वेलरी पर्स। और ज्वेलरी पर्स लेने के बाद इस तरह से आपको क्या करना है, पर्स में टक कर देना है। इससे आपका छोटा सा पॉकेट बन के तैयार हो जाता है। जो भी पैसे हैं आप क्या कीजिए इसके अंदर रख दीजिए, इससे आपको निकालने में कोई भी दिक्कत नहीं होगी। जो भी सामान है वो नीचे पड़ा रहेगा और जो भी आपके पैसे हैं इस तरह से ज्वेलरी पर्स के अंदर रहेंगे। है ना दोस्तों कितना यूजफुल सा आइडिया। तो ज़रूर से इसको ट्राई करके देखिएगा, ये इमरजेंसी में दोस्तों आपके बहुत ही ज़्यादा काम आएगा। तो उम्मीद करती हूँ दोस्तों आज की ये वीडियो भी आपके बहुत ही ज़्यादा काम आएगी। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा।
और कौन सा टिप आपको सबसे ज़्यादा पसंद आया है ये भी मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। तो दोस्तों कल फिर से मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। Bye bye everyone and thanks for watching. Bye bye.